वक्रतंड महाकाय सूर्य कोटी समप्रभ निर्विधनम कुरुमे देव सर्वकार्येशु सर्वदा वक्रतंड महाकाय सूर्य कोटी समप्रभ निर्विधनम कुरुमे देव सर्वकार्येशु सर्वदा आज हम मागमास के महात्यमे का सत्रवा अध्याय सुनेंगे इस अध्याय में कांचन मालिनी द्वारा राक्षस के उध्धार का वर्णन आएगा कांचन मालिनी आगे बोली की हे राक्षस इसलिए मैं सब देताओं के साथ माग महने में प्रियाग राज इसनान करने के लिए जाती हूँ तुम्हारे पूछने पर मैंने अपना सारा व्यतान तुम्हें कह सुनाया इस तरह अब तुम भी मुझसे अपना पूरो सारा परिचहत कहो किस कार्म से तुम कुरूप और इतने भैंकर राक्षस हुए बड़ी बड़ी ढाड़ी मूच वाले विक्राण धाड़ वाले तुम परवत की गुफा में कैसे निवास करते हो तव गयर राक्षस कांचन मालिनी से बोला इच्छित वस्तु देवे वाली अपने गुप्त बात कहने वा पूछने वाली है सिलो चले यही सजनों का काम है मैं में संदर तुम से कहता हूँ अब मुझकून जन्मा के भरिशे का उद्धार तुमारे हातों ही होगा अपने किये हुए कर्म को मैं तुम से कहता हूँ क्योंकि सजनों द्वारा ही दुखों का नाश होता है हे सुशुरोनी हे कल्यानी तुम सुनो मैं काशी में वेदों की अनेग लिचाओं का ग्याता था उत्तम विप्रकुल में पैदा हुआ था हे भीरू दुराचारी राजाओं पापी शुद्र तथा वेश्यों से मैंने काशी में निंदित और निशिद बड़े बड़े दान लिये यहां तक की चांडालों का भी पतिग है ग्रहन किया एम मुझ मूड बुद्धी से और भी अनेग पाप हुई है ऐसा कोई कर्म नहीं जो मैंने किया हो यह सुνदरी अभी मुट्थी शेतर में अनु मात्र भी पाप करने से वह पाप मेरी परवत के समान हो जाता है उस जर्म में मैंने थोड़ा साभी धर्म नहीं किया उसके पशचाथ वही मेरी मेर्त्यू हो गई तीरत में मारने से मैं नरक में नहीं गया तीरत इस्तान में मारने वाला कैसा भी पापी क्यों नहो नरक गामी नहीं होता अता इस सुवरत जपाप के कारण मैं हिमाल्य परवत्प अत्यंत क्रूर पापी राक्षस की योनी में जान में लिया इसके पहले दो बार मैं गिद्ध योनी में, तीन बार वाग्र योनी में, दो बार सर्प और एक बार उन्लू और नौमी बार नीच सुकर की योनी में पैदा हुआ था तब से अब तक ये राक्षिस योनी का दस्वा जन्म है, जिससे मेरे जन्म के हजारों वर्ष व्यतित हो गए है, इस दुख से मेरा उध्धार नहीं होता है भामेली, मैंने इस इस्थान को तीन योजन परियंत जीव जन्तों से रहित कर दिया है, बहुत से निर अपरादी ज के छिड़काव को पाकर मेरे चित्त में ठंड़क आई है, यही सत्य संगती का प्रभाव है, मैंने अपने दुख के ये सारे कारण तुमसे कहे, है सुबरू, मैं इस दिक्रूपी समगर से पार कैसे होगा, उसके बाद दत्ता तरई जी बोले कि हे राजन उसके ऐसे दीन ही वचन सुन कर, चितने धया लाकर और धान दान देने के लिए मन में निश्चे कर कांचन वालीनी ने उस देते से कहा कि हे राक्षस, मैंने यह द्रड प्रति क्या कर ली है कि मैं आवश्य ही तुमारी मुक्ती के लिए शिग्र प्रयात्न करूंगी, मैंने प्रते एक प्रत्र प्रयार में गंगा यमना के संगम में शद्दापूरक जितने बार इसनान किये हैं उसकी कोई संख्या नहीं है, परंतु धर्मों का आचरन गुपते रखना चाहिए, किसी को बताना नहीं चाहिए, मुनियों ने दीन एमदुखी लोगों को ही दान देने की प्रश यह कहा कर उसने अपने वस्त्र को भी चोड़ कर और उसके जल को अपने हाथ में लेकर माग इसनान का फल संकल पर भर कर उस व्यद्र राक्षस को दे दिया, दत्ता तेज जी कहते हैं कि हे राजन माग मास के विचित्र प्रभाव को सुनो, उस राक्षस ने उसी शर्ण कफूलित होकर देताओं के विमान पर चड़कर आकाश में अपने कांती से दिशाओं को प्रकाशित करता हुआ, दिवयरुद्धारं किये हुए, दूसरे सूर्य की भाती सुशोबित हुआ और उस कांचन मालेनी की प्रशंसा करने लगा, और कहने लगा कि हे भद्रे इश् उपकार से मेरा उद्धार हुआ है, अब मेरे उपर दया कर सब नीतियों से पूर्ण सब धर्मों के करने वाली शेष्ट शिक्षा मुझे दो, जिससे कि मैं भविश्य में कोई पाप न करूँ, यह सब सुनकर फिर तुम्हारी आग्या पाकर मैं स्वर्ग को चला जाओंग दतातेजी ने कहा कि हे राजन उसके मदुर वचन कहने पर कांचन माली ने उसे बड़े ही प्रेम पूर्वग धर्म उपदोश दिया, कांचन माली ने उस राक्षट से कहा कि हे देते सबेव हिंसा त्याग कर धर्मों का पालन करना, सादू पुरुशों की सेवा करना, काम आदी शत्रों पर विज़ा प्राप्त करना, दूसरों के गुन और दोश की चर्चा छोड़ कर सत्य बोलना, शीव और वासुदे भगवान की हमेशा पूजन करना, अस्थी, मास और उधीर से व्याप्त देह से गर्व को त्याग कर पत्नी पुत्र आदी की सदे ममता त्या अब शील युक्त हो, राक्षस सरी छोड़ कर ते शरी धारन करो, और ते जस्वी होकर जल्दी ही स्वर्ग के सुख भोगो, यह कहकर कांचन मालुनी चुप हो गई, ऐसा धर्म उपदे सुनकर प्रसंद चित से संतुष पूर्वक राक्षस ने कहा कि है कल्याणी, तुम न और उमा के चर्णों में तुमारा अखंड प्रेम बना रहे, हे माता, तुम सबे धर्म निष्ट और पपो निष्ट बनी रहो, कभी भी तुमारे शरी में मामत नहो, दुख्यों के दुख को सबे नश्ट काती रहो, दताते जी ने कहा कि हे राजन ऐसा कहकर वहराक्षस उस कांचन मालेनी को प्रणाम करके अने गंधरों द्वारा इस्तूदी किये गे सर्व में चला गया, तब दे कर्ण्याव ने वहां आकर खुशो कर कांचन मालेनी के मस्तक पर पुष्पों से वर्षा करी और आलिंगन करके बोली, कि हे भदरे, तुमने इस राक्षस का विचि कर पाएंगी, दत्ता त्रेई जी ने कहा कि हे राजन वह परोप कारेनी कांचन मालेनी, दे कर्ण्याव के मुख से ये वर्षन सुनकर सुखी हुई, उकरताद हो, इस राक्षस की मुक्तिकर प्रेम पूरग दे कर्ण्याव के साथ कीड़ा करती हुई, शिव लोग को चली दे कर्ण्याव द्वारा कहेगे, इस सावाद को जो मनुष भक्ति पूरग सुनता है, उसको राक्षसों से कोई बाधा नहीं होती, उसकी बुद्धी हमेशा धार में में रहती है मुनी वशिष्ट राजा दिलिप से आगे बोले कि हे राजन आप माग मास के फल का शवन करों, जिसके शवन मातर से मनुष कायक, वाचक और मानसिक सभी पापों से मुक्त हो जाता है हे राजन जो मनुष माग मास में सुबह उठकर यह प्रण करता है कि मैं रोज माग मास में ब्रह्मुरत में उठकर इस्तनान करूँगा, विश्णु भगवान और क्रश्णु जी का पूजन करूँगा, उसके सभी प्रकार के पापों का नाश हो जाता है माग मास में सभी लोगों को तीन दिन अवश्य इस्तनान करना चाहिए, इर्शा, धन, लोब, सेवा, हट, लोक अपाद, नीमित, सुच्छा, भै, पाखंड, सुख, लिपसा, किसी भी उपाय से माग इस्तनान अवश्य करना चाहिए परन्तुकलियों में पाप अधिक होने के कारण माग मास अतीदुलब है माग मास के शेष्ट फल से डर कर यमराज ने इसको गुप्त रखने के नीमित भगवान से प्रातना करी थी और विश्णु की आग्या से इसको गुप्त रखा था तब राजा दिलिप मुनिवशिष्ट से बोले कि हे देव हम आगे भी माग मास के महात्यमे को और कथाओं को सुनना चाते हैं कृपा करके हमें और भी कथा सुनाए तब मुनी वस्षिष्ट राजा दिलिप से बोले कि हे राजन आज मैं तुम्हें एक ऐसा इतिहा सुनाओंगा जिसके श्ववन मात्र से तुम्हारे मन के सभी संधह दूर हो जाएंगे एक बार एक नगर में एक सोम्तत नाम का ब्रामन रहता था वह समस्त विध्या से हीन, मुर्ख और परनिंदक था वह नित्य क्रय विक्रय का कारिय क्या करता था इस व्यवसाय में व्य बहुत जूट बोला करता था और चोरी चकारी भी क्या करता था और इसी से व्य अपने परिवार का पालन पोशन करता था जब क्रेविक्रे के कारिये से व्य अपने परिवार का पालन पोशन ठीक से नहीं कर पा रहा था तो उसने चोरी करना भी प्रारम कर दिया इस तरह वह सोम शर्मा ब्रहमन चोरी चकारी में लीन हो गया और अपने परिवार का पालन पोशन करने लगा एक दिन उसको चोरी करते हुए गाउं के लोगों ने देख लिया और उसे पकड़ कर खूब मारा और उसे गाउं से बाहर निकाल दिया कुछ दिनों तक तो वह सोम शर्मा ब्रहमन गाउं के बाहर जंगल में जाकर रहने लगा परन्तु वह रातरी को वापस अपने घर आ जाता था और दिन में वापस वन में चला जाता था और वन में पश्यूओं को निर्दयाता पूर्वक मार कर वे खाने लगा यह कार्म करते हुए उसको बहुत समय व्यतित हो गया इसके पश्चाच जब माग का महिना आया तो वे सोम शर्मा भ्रामन अर्ध रातरी के समय वन से गाउं में आकर कपड़े और गहनों की चोरी करके पुनहें जंगल में चला जाता था गाउं और जंगल के बीच में उसे नदी पार करनी पारती थी वह रोज नदी को पार करके जाता था इस तरह अज्यानतावस उस सोम शर्मा ब्रामण ने माग मास में प्रती दिन इसनान किया इस तरह पूरे माग मास में रातरी में नदी तेर कर गाउं में आता गाउं से वह कपड़े रुपय और धन चोरी करके सुबह के समय वापस वह वन में चला जाता था अज्यानतावस वह ब्रामण ने इसनान किया प्रती दिन वह इसी प्रकार से रातरी को गाउं में आकर चोरी करता चोरी का धन लेकर प्रतर समय होते ही नदी में इसनान करता हुआ वन में जाता इस प्रकार अज्यानता वक्ष माग मास में इसनान करते हुए उसे पूरा एक महना बीट गया हे राजन जब माग पूनिवा का दिन था तो वह धन वस्त्र की चोरी करके उसे चोरी के धन को एक कपड़े में बाध कर वह वापस नगर के बाहर आया तब तक सुबह हो चुकी थी लोगों को इधर उधर आते जाते हुए जब उसने देखा तो वह वहां से भागता हुआ नदी के तट पर आया लोगों ने उसे देखा तो उसे लाठी और पत्थरों से खुब मारा परंतु वह सोम शर्मा ब्रामन चोरी के सामान को सिर पर रख कर नदी में कूद गया चोरी का सामान की पोटली में बोज अधिक होने के कारण और सिर पर डंडे की चोट के कारण वह जल में डूप कर मर गया तब लोगों ने उस ब्रामन को नदी में से बाहर निकाला नदी में से बाहर निकलने के बार लोगों ने देखा तो कहा कि अरे यह तो वही सोम शर्मा ब्रामन है जिसे हम लोगों ने गाउं से बाहर निकाल दिया था उसी समय वहाँ एक दे विमान आया सोम शर्मा ब्रामन ने उत्तम देह धारण करके दिव्य वस्त्र और अलंकार पहन कर उस विमान पर आरूर हो गया तब सभी लोगों ने देव दूतों से पूछा कि यह देव दूतों यह विमान इस दुष्ट ब्रामन के लिए किस लिए आया है यह तो महा पापी है इसने पूरी उम्र जूट बोला है और चोरी चकारी करी है तब देव दूतों ने कहा कि हे पूरवासियों माना कि इस सोम शर्मा ब्रामन ने पूरी उम्र चोरी करी है जूट बोला है परन्तु इसने अज्यानता वश माग मास में नदी में दो समय इस्तन करता था और एक बार सुभह करता था इसलिए इसके लिए ये दैव विमान आया है और यह बैकुंट का वासी होगा और यह विश्णु भगवान के समान रूप को प्राप्त हुआ है जब लोगों ने यह सुना तो उन्हें बहुत आश्चरिये हुआ सबी लोग उस सौम शर्मा ब्रामन को दिवे देह धारन करके देव विमान में बैटकर जाते हुए देखा तब राजा दिलिप ने मुनिवश्षिष्ट के मुख से यह महात्यमे सुना तो उन्होंने वापस से मुनिवश्षिष्ट के चरण पकार लिए मुनिवश्षिष्ट ने राजा दिलिप से कहा कि हे राजन इस माग मास के इस नान का महात्यमे काफल आज मैंने तुम्हें बताया और तुम इसके अलावा क्या सुनना चाते हो तुम्हारे मन में और क्या संदे है वैं पूछो मैं तुम्हें बताने के लिए तैयार हूँ आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें धान्यवाद